दोस्तो थमनल आपने बिल्कुल सही देखा है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक रिसर्च में ऐसे कौन से साथ most important question है जो हर बार आए है और जो दोस्त ये कहते ना कि अब question repeat होने बंद हो गया अब slavus change हो गया तो उन सभी दोस से लेके दिसंबर 2019 तक question repeat हुए रिसर्च के अंदर सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े हासाने से इंडियास नमबर वन श्टड़ी एप, NTA यूजिजिनेट यानि निमीजिनेट, फ्री और काफी दोस्तों मेरे को ये कहते कि अब repeat नहीं होते question तो वो सभी दोस्त आज इस वीडियो को पूरा देखना और ध्यान से देखना, आज सभी को आपको मैं live proof के साथ दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से जून 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक question repeat हुए है, तो दोस्तों ये जो हम जोन 2012 का question paper है और इसके अंदर question number 49 ये देखिए, the research that aim at immediate application, यानि की search कहते हैं ये देखिए दोस्तों 49 यहाँ पे हिंदी में और English में आप देख सकते हैं, और इस पे हम detail से चर्चाबाद में करेंगें सबसे पहले हम ये देखते कि ये question कहां कहां पे कैसे repeat हुआ है, ये इमेडियेट application के बारे में पूछा हुआ है, action research यहाँ पे इसका answer आगया, अब इसके बाद हम देखते हैं दोस्तों ये question कहां पे repeat हुआ है, ये देखिए, ये हमारा फिर आया है, उसके बाद दोस्तों ये देखिए, अगस्त 2016 के अंदर यहाँ पे, ये इसके अंदर ये देखिए, ये रहा action research, ठीक है, यानि कि अभी तक हमने तीन बार इसको देख लिया और आगे हम देखते हैं कि किस तरह से ये repeat हुआ है, उसके बाद ये देखिए दोस्तों, ये हमारा question paper है, जनवरी 2017 का question paper है, और इसके अंदर ये देखिए, question number 1, यहाँ पे भी इन्हों इन्होंने action research के बारे में पूछा हूँ, यहाँ पे देखिए, answer 3, यानि कि action research है, और मज़े की बात है दोस्तों, इसी के बाद ही, question number 2 भी इन्होंने action research का दिया हुआ है, ये देखिए, in doing action research, what is the usual sequence of a step, action research के step क्या क्या होते हैं, वो हमें बताने है, तो यहाँ पे आप दे ये है हमारा question paper, November 2017 का question paper है, और इसके अंदर question number 6, यहाँ पे इन्होंने फिर से action research के बारे में पूछ लिया, यहाँ पे ये देखिए, answer number 3, action research यहाँ पे पूछा हुआ है, ठीक है, और उसके बाद हम देखते है कि आगे किस तरह से repeat हुआ है, अब ये देखिए, आगे फिर ये repeat हुआ है, ये देखिए, जुलाई 2018 का question paper है, और इसमें इन्होंने action research ये पूछ लिया, और ये फिर है दोस्तों, वही है कि जो matching करने वाला question है, उसके अंदर इन्होंने दोबारा फिर पूछ लिया, और उसके बाद हम देखते है कि किस तरह से repeat हुआ है, ये देखिए, इन्होंने फिर से इसके अंदर जो staff है वो पूछ लिया, यहां पर, action research के staff पूछ लिया, तो दोस्तों, आप बहुत अच्छे तरीके से देख सकते कि किस तरह से action research की question repeat हो रहे है, और आगे भी मैं आपको दिखा रहे है, ये देखिए दोस्तों, ये बीस जून 2019 morning shift का paper है, इसके अंदर question number 1 देखिए, यहां पे इन्होंने फिर से action research के step है, cycle है, उसके बारे में पूछ लिया, और यहां पे इसका जो answer है, वो हम एक बार देख लेते है, plan, act, observe, reflect, और उसके बाद में और आगे देखते हैं, उसके बाद देखिए दोस्तों, ये हमारा question paper है, 21 जून 2019 evening shift का paper है, और इसके अंदर ये देखिए, question number 5 इन्होंने यहां पे पूछावार, इस cancer भी कहा, यहां पे क्या है, action research, option number D यहां पे दिया हुआ है, और उसके बाद में हम और देखते हैं, और ये देखिए, यहां पे आगे ये रहा question number, ये देखिए, 25 जून 2019 evening shift का paper है, और य इन्होंने पूछ लिया, देखिए, यहां पे आप देख सकते है, action research, action research कितना कितना repeat हो रहा है, और अभी मैं आपको, December 2019 exam जो हुआ है, उसके अंदर भी ये question दिखाने वाला हूँ, अभी ये देखिए दोस्तों, ये हमारा, 4 December 2019 morning shift का paper है, आप सभी बहुत अच्छे तरीके से देख सकते हैं ये, ठीक है, और यहां पे ये देखिए, जैसे कि यहां पे हमने हिंदी में दिया हुआ है, यहां पे हिंदी में देख सकते हैं, और यहां पे ये देखिए, ये रहा, 4 December 2019 morning shift का paper है, और ये देखिए, यहां पे answer number 4, action research, ये देखिए दोस्तों, कितना repeat हो र इखा रहा था आपको, ये question, ये देखिए, 3 December 2019 evening shift का paper है, और यहां पे इन्होंने किर्यात्मक सोद के बारे में पूछ लिया, किर्यात्मक सोद को English में excellent research ही कहते हैं, दोस्तों, ठीक है, तो आप देख सकते कि एक question किस तरह से बार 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 repeat हो रहा है, और जो दो दिसंबर 2019 का paper है, ये देखिए, 3 December 2019 का paper है, action research यहां पे ये आया है, और 4 December 2019 morning shift में action research यहां पे आया है, और यही question ये देखिए, दिसंबर, जून 2012 के अंदर यहां पे, ये आया है, action research, तो आप अच्छे से देख लीजिए, दोस्तों, with proof हम आपको दिखा रहा हूं, फिर बा repeat हो रहे है, और दोस्तों अगर आपको ये हमारी PDF चाहिए, हमने जून 2012 से लेकिए, दिसंबर 2019 तक research के जितने भी question आया है, वो हमने अलग करके, teaching के question के question के question अलग है, इस तरीके से सभी topic के question हमने अलग कर रखे है, अगर किसी दोस्त को ये PDF चाहिए, पूरे study notes चाहिए, प आपको बता देता हूं कि action research क्या होता है, इसके अंदर हमें किन चीजों का ध्याना रखना जरूरी है, देखें सबसे पहली चीज इसके अंदर क्या है, कि जहां पे तातकालिक रूप से, यानि तातकालिक का मतलग है कि जल्दी से कोई अनुसंधान की जाए, research की जाए, उस यह रहा, question number two देखें, इसके अंदर हमें इसकी sequence याद रखना बहुत ज्यादा जरूरी है, sequence से question बहुत बार आये है, अभी मैंने आपको दिखाया है, December 2019 में इसमें से question आये है, तो यह देखें, इसकी step, plan, act, observe, or reflect, यह इसकी step है, यह हमें ध्यान रखना बहुत ज्यादा ज research में से बार बार पूछी जाती है, ठीक है, दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से study करने के लिए हमारा paid course भी जोइन कर सकते हैं, इसके अंदर हम आपको सभी 10 unit के study notes देते हैं, theoretical videos देते हैं, इसके साथ 2012 से लेके December 2019 तक old year question paper देते हैं, with topic wise question, जैसे कि आज तक research क question आचुके हैं, वो हमने अलग करके हैं, teaching के question अलग करके हैं, communication के अलग करके हैं, इस तरीके से सभी 10 unit के question हैं, आपको अलग-अलग किये हुए मिलेंगे, इसके साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 unit के live mock test देते हैं, दोस्तों अगर आपको हमारा paid course जोइन करना है, तो जल्दी से जल्दी हमें इस WhatsApp नमबर पर contact कीजिए, तो चलिए दोस्तों, अब हम इसके अलावा और question देखते हैं, कि और कौन से question है, जो repeat हुए है, दोस्तों, यहां पर मैंने list बना रखिये, उसके बाद मैं है, उसके बाद मैं है, उसके बाद मैं है, दोस्तों, हमारे पास ethnographic research, अब देखे दोस्तों, कितने question repeat होते हैं, कितने कितने मैं हैरान हूं दोस्तों, और आप लोग यही गलती करते हैं, कि आप analysis नहीं करते हैं, कि कौन सा question कहां पर है, और कितनी बार repeat होता है, अब आपको एक और question दिखाने वाला हूँ, वो देखना आप कितनी बार repeat हुआ है, आप उसे देखके हैरान रह जाएंगे अब यह देखे दोस्तों यह 21 जून 2019 मौर्णिंग शिफ्ट का पेपर है और अभी जो यह अपना स्लिवस थोड़ा अपडेट हुआ है उसके अनुसार हम देखते हैं कि किस तरह से कोशन यह रिपीट हुआ है यह देखे दोस्तों यह रैड में देख लिया कि एक बार यह रिपीट हुआ है उसके बाद में हम आगे देखते कि यह कोशन किस तरह से रिपीट हुआ है अब यह देखे दोस्तों कोशन नमबर फोर के अंदर इन्होंने फिर इथेनोग्राफिक रिसर्च के बारे में यहां पे पूछ लिया ठीक है दो पर रिपीट हुआ है और आगे हम देखते कि आगे किस तरह से रिपीट हुआ है और दोस्तों हम आपको इस वीडियो में बहुत से कोशन बताने वाले जो रिपीट हुए अब यह देखिए दोस्तों यह हमारा 26 जून 2019 मौर्निंग सिफ्ट का पेपर है और इसके अंदर यह देखिए नर्जातिये वरनन विशेक सोध यानिकी इथनोग्राफिक रिसर्च के बारे में इन्होंने फिर से पूछ लिया और इसका अंसर सी यह दिया हुआ है और आगे हम देखते कि यही कोशन कैसे रिपीट हुआ है अब यह देखिए दोस्तों यह अब आगया दिसंब 2019 मौर्निंग का पेपर है और इन्होंने फिर से नर्जाति सोध के बारे में यहां पे पूछ लिया आप देख सकते दोस्तों किस तरह से कोशन रिपीट हो रहे हैं मैं कोई हवा हवाई बात नहीं कर रहा है जो भी है आपके सामने है विलकुल प्रूफ के साथ आपको मैं सा नर्जाति सोध के बारे में पूछा हुआ है और इवनिंग का जो पेपर है उसमें भी इन्होंने नर्जातिय विज्ञान अध्यन यानि कि जो इथेनोग्राफिक दिसर्च उसके बारे में यहां पे इन्होंने पूछा हुआ है यानि कि एक कॉर्शन किस तरह से और इवनिंग दोनों शिफ्ट में रिपीट हो रहा है और आगे भी हम देखते दोस्तों अगर आगे यह रिपीट हो तो यह देखी यह दोवारा फिर रिपीट हो गया और यह है पांस दिसंबर 2019 मौर्निंग शिफ्ट का पेपर है और इसके अंदर यह देखिए नर्जाति किस तरह से एक ही कुश्चन बार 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 रिपीट हो रहा है कि यूजी सी वाले हाथ दोके इसके पीछे पड़ गए भाई इसे तो हमें छोड़ना नहीं साए कुछ भी हो जाए यह तो बस दे के ही मानें तो दोस्तों अगर आपको यह पता चल जाता है कि हमारे एक् तो मैं पूरे यकीन के साथ कहता हूँ कि आपका नेट और जियारफ दोनों क्वालिफाई हो सकते हैं और दोस्तों हम इसी तरीके से हमारे चैनल पर स्टड़ी करवाते हैं हमारी ओल्ड वीडियोस देख सकते हैं उसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से बताता है कि ऐसे कौनशे question और topic है जो बार-बार question paper में repeat होते हैं और दोस्तों अब हम बात करते हैं कि इसमें जो इथेनोग्राफिक research है यह क्या होती है और इसमें हमें क्या ध्यान रखना है ताकि आगे यह question आई तो हमें किस तरह से इसको write करना है तो यहाँ पर यह नोट से देख स तो जो जिस पे हम study कर रहे है, participant in their real life event, यानि कि कोई participant है, जो हमारी research के अंदर भाग लेने वाला व्यक्ति है, उसकी real life से related कोई हम process करें, या फिर evidence collect करें, उसके बारे में study करें, तो उसे हम क्या कहते हैं, इथेनोग्राफिक research कहते हैं, यानि कि real life situation से related कोई research करें, तो उसे हम कहते हैं, इथेनोग्राफिक research कहते हैं, तो ये चीज आपको ध्यान रखना बहुत ज़्यादा जुरूरी है, ठीक है, और यही चीज इन्होंने बार बार पूछी है, और इथेनोग्राफिक research के बारे में हमने और भी अच्छे तरीके से बताया हुआ है, पीछे की वीडियो में, तो आप हमारे पीछे की वीडियो से देख सकते हैं, उनमें हमने आप सभी को ये सभी question बहुत अच्छे तरीके से बताया हुई है, तो चलिए दोस्तों, अब हम अगला question देखते हैं, research के अंदर कौन सा है, जो बार बार repeat हुआ है, और हमारे लिए काफी महत्तो पुण है, उसके बाद में, दोस्तों, हमारे पास scientific research आता है, तो scientific research देखते हैं, ये question भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है, और इसका बहुत बार question repeat हुए, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा important है, तो चलिए इसमें मैं दिखाता हूँ किस तरह से question repeat हुए है, ये देखे दोस्तों, ये हमारा December 2013 का question paper है, और इसके अंदर question number 59 आप देख सकते हैं, विज्यानिक सोध, यानि कि scientific research के जो step होते हैं, वो हमें बतान question हम इंगलीलित देख लेते हैं, 59-90 आप्ता कैसमें देख सकते हैं, ये हम देख सकते हैं और आगे हम देखे हैं, ये ही question किस तरह रिपीट हुआ है, और मैं भार मारा कहां ही हमारे लिए काफे, ई्सके काफी चंसे कह आया है, और इसके काफी chances वनते हैं, अब की बार पेप पेपर है और इसके अंदर कोश्चन नमबर 8 देखिए सोध पदों का निमल निकत में से कौन सा करम विज्यानिक विधी के निकट स्थ है यानि कि यहां पर इन्होंने फिर से साइन्टिफिक रिसर्च के जो स्टैप है वह यहां पर इन्होंने पूछ लिए है तो आप देख स आप देख सकते हैं इन्होंने फिर से विज्यानिक अनुसंधान के करम के वारे में पूछ लिया उनके जो स्टैप होते हैं उसके वारे में यहां पर पूछ लिया तो आप यह भी देख सकते कि किस तरह से कौश्चन रिपीट हो रहा है और वही है कि मैं कोई हवा हवाई मे बात नहीं करता जो कुछ भी आपके सामने है तो इसलिए मैं दोस्तों बार बार एक बात कहता हूं आप सभी के लिए कि हमारे लिए ओल्ड पेपर करना बहुत ज्यादा जरूरी है आपका चाहिए पेपर फरस्ट हो चाहिए पेपर सैकिंड हो हमारे लिए ओल्ड पेपर कर कौन सा question है जो बारवार repeat हुआ है आगे दोस्तों हमारे पास ex post factor research है दोस्तों यह जो research ऐ एक सपोस्ट फेक्टो रिसर्च यह भी हमाले बहुत ज्यादा important है और काफी बार इसमें से question आये है यह देखे यह हमारा question जून 2012 का कोशन पेपर है और इसके अंदर ये देखे एक्स पोस्ट फेक्टो रिसर्च को हिंद में क्या कहते हैं और पस्चन मुखी अनुसंधान भी कहते हैं इसको ये देखे ये रहा हमारा 53 कारियोत्तर सोध का आर्थ है इन्होंने या पे पूछा हुआ है तो इसका जो आ जिन्दी में देखना चाहे तो यहां पर देख सकते हैं कि घटना के बाद जो सोध की जाते हैं उसे कारियोत्तर सोध कहते हैं ठीक है और यह कोशन देखते दोस्तों आगे किस तरह से रिपीट हुआ है हमारा ताकि आप अच्छे से समझ के ये देखे ये हमारा नहीं ये त अधर न्बर फाइव देखे यहां पर thinner नहीं फॉर दिया है एक्सपॉष्ट्टत मैथर यहां पर दिया हुआ है तो आप देख सकते कि किस तरह से कॉशचन रिपीट हो रहा है और आगे मझा कु देखा देख वर कि किस तरह से कॉशचन बार बार रिपीट हुआ ये देख यहां पे इन्होंने फिर से X-Posht Factor Research के वारे में पूछ लिया है तो दोस्तों यह X-Posht Factor Research करना हमारे बहुत ज़्यादा जरूरी है अब यह देखिए यह नवंबर 2017 का Question Paper है और इसके अंदर यह देखिए दोस्तों Question No.7 आप यहां पे देख सकते हैं बिल्कुल असानी से यहां पे इन्होंने फिर से इसका जो आंसर है X-Posht Factor Research दिया हुआ है और यह Question दोस्तों जूम 2019 में भी Repeat हुआ है आगे भी मापको दिखा देता हूँ तो ऐसी बात नहीं है दोस्तों कि अब Question है वो Repeat होना बंद हो गया बिल्कुल भी बात नहीं है दोस्तों अब भी Question Repeat होते है हमारे लिए Concept Clear होना बहुत ज्यादा जरूरी है यह देखे दोस्तों यह 20-0-2019 Morning Shift का पेपर है और इसके देखे दोस्तों यह Question Number 10 आप देख सकते हैं और इसका अंसर एक है यहां पे आप बिल्कुल असानी से देख लीजिए दोस्तों तो किस तरह से Question Repeat हो रहे हैं और आगे देखते दोस्तों आगे भी Question Repeat हो रहे है या नहीं हो रहे है जिसको ज्यारफ लेना है नेट लेना है वो ओल्ड पेपर कीजिए और तभी आपका नेट ज्यारफ क्वालिफाई हो पाएगा और आगे हम देखते दोस्तों आगे कौन से Question है जो Repeat हुए है आप देखे टाइप ऑफ सेंपलिंग कि मैं देखते हैं की ही से Question Repeat हुए है अभी देखे दोस्तों यह हमारा Question Paper है अब आगे देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह से Question Repeat हुए हमारे है आगे ताइप ऑफ सेंपलिंग से से रिलेटीड कोश्चन है दोस्तों हमने रेड कलर किया हुआ है इन में और यह है हमारा यह देखे दिसंबर 2012 का कोश्चन पेपर है इसके अंदर यह देखी विच ओधा फॉलॉविंग सैंप्लिंग मैथड इस बेश्ट और प्रोबैलिटी सैंप्लिंग दोस्तों मुख्य र बना रखें बहुत अफ्य श्टड नोड्स बना रखें अगर आ पुई नोट्स लेने है तो यह नोट्स भी आप ले सकते यह देखें रिसर्चा सैंप्लिंग यहां पर यहां पर देखिए प्रोल्वेलिटी रागी परोफलेटी शैंप्लिंग के वी twee मैफ्हलु हैं अलग probability sampling के बारे में पूछ लिया और आगे हम देखते हैं दोस्तों की sampling से किस तरह से question repeat हुए है अब यह देखे दोस्तों यह हमारा question paper है Zoom 2013 का question paper है और इसके अंदर यह देखे question number 60 question number 60 है which of the flowing sampling method is not based on probability अब देखे पहले इन्होंने यह पुछा था कि probability पे कौन सा है और अब इन्होंने पूछा कि probability पे बेश्ड नहीं है वो हमें बताना है तो यहां पे आप देख सकते हैं कि किस तरह से question repeat हो रहा है और यही question दोस्तों हमारा December और June 19 में भी repeat हुआ है अब यह देखे यहां पे इन्होंने फिर से पूछ लिया है यह देखे यह December 2013 का question paper है और यह जो question है दोस्तों यह June 2013 में repeat हुआ था और आगे फिर यही question repeat हुआ है June December 2013 में repeat हुआ है देखे इन sampling the lottery method is used for ठीक है तो आप देख सकते कि किस तरह से एक ही question बार बार repeat हो रहा है और आगे फिर आगे यह देखे यह June 2014 का question paper है और इन्होंने फिर से पूछ लिया which of the following is not a non-probability sampling method तो आप देख सकते कि किस तरह से question repeat हो रहा है आगे फिर repeat हो गया दोस्तों यह हमारा June 2014 के अंदर repeat हुआ है question which of the following is a non-probability sampling अब देखे दोस्तों आपके सामने है किस तरह से question repeat हो रहा है और कई दोस्तों यह कह सकते कि मैं खुद इनको question को ऐसे डाल रहा हूँ तो ऐसा नहीं है दोस्तों आप old paper download कीजी और जो जो मैंने year बताई है और जो question number बताई है वो आप चेक कर सकते हैं यह जो question है दोस्तों यह हमारा December 2013 के अंदर repeat हुआ था यहाँ पर यह 54 number question है और फिर आगे यह जून 2014 में repeat हुआ था और इसका है 53 number question ठीक है तो आप बिलकुल असानी से question paper download करना और उनमें देख लेना अगर आपको मेरे उपर doubt है तो और आगे हम देखते हैं दोस्तों यही question किस तरह से repeat हुआ है बहुत बार repeat हुआ है दोस्तों और बहुत से question है दोस्तों जो साइद मैं वीडियो में ना बतासकूं तो इसलिए मैं कहता हूँ कि आप यह PDF ले लीजिए और इसमें हमने 2012 से लेके कि दिसंबर 2019 तक सभी question अलग-अलग किये हुए हैं जिससे आप असानी से पदा कर सकते कि इसे कौन से question है जो बार-बार repeat होते हैं यह PDF आप सभी के लिए काफी important साबित होगी दोस्तों अब यह देखे दोस्तों यह आगया हमारा 26 June 2019 morning shift का paper है और इन्होंने फिर से इने यहा 2019 morning shift का paper आ गया और यह पहले कौन सा था पहले था हमारा 26 June morning shift का और शोरी दोस्तों यह evening आया दोस्तों evening shift का paper है यह इसमें देखे यह number 1 snow world sampling के बारे में इन्होंने यहाँ पे पूछ लिया है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि किस तरह से question repeat हो रहे हैं और हम यही बतात है कि किस तरह से हमें question को देख रहा है अभी देखे दोस्तों यह तेन जन अभी देखे दोस्तों तीन दिसम्बर 2019 इवनिंग shift का paper है यह December का paper है दोस्तों आप ध्यान से देख लीजिए यह दिसम्बर 2019 मौर्निंग शिफ्ट का पेपर है और इसके अंदर ये देखे कोशन नमबर 25 यहां पर आप देख सकते कि दोवारा फिर इन्हों ने सैंप्लिंग से कोशन दे दिया तो आप बिलकुल असानी से और विदू प्रूफ देख सकते दोस्तों किस तरह से हमारे कोशन है देख से देख ले इस वीडियो को कि किस तरह से कोशन रिपीट हoh रहे है जो छपन किने किस दोस्तों हम आगे और कोशन देखते हैं जो जो color दिया है हमने green दिया है तो वो देख लेते हैं दोस्तों green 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 हाँ ये आगे ये आगे ये आगे ये रहा ये देखे जून 2012 का question paper है और इसमें आप देख सकते हैं research ethics से इन्होंने question दे दिया research ethics do not include ठीक है यहाँ पे इन्होंने दे दिया और आगे हम देखते हैं यही question December 2012 के अंदर आया है good research ethics इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है और आगे देखते हैं कि ये question किस तरह से repeat हुआ है ये देखे ये हमारा आगे आगे जून 2013 का question paper है और इसके अंदर ये देखे question number 59 which of the following belong to the category of good research ethics ठीक है आप देख सकते हैं किस तरह से repeat हो रहा है और जो topic है हमारे रिसर्च ethics कितना important है और दोस्तों ये जितने वी topic और जो question आपको बता रहा हूं ये सभी हमने बहुत अच्छे तरीके से करवाए हुए है आप हमारे research की videos देख सकते हैं प्ले लिस्ट है research की उसमें आप जाके देखना सभी topic आपको बहुत अच्छे तरीके से मिल जाएंगे और आगे देखे दोस्तों ये ही question हमारा जून 2016 के अंदर repeat हुआ है यहाँ पे आप देख सकते है question number 9 यहाँ पे देखे research ethics के बारे में इन्होंने पूछ लिया ठीक है तो research ethics करना हमारे बहुत जादा important है और उसके बाद में देखे दोस्तों यह हमारा अगस्त 2016 का question paper है और इसके अंदर ये देखिए कहां गया है आईए रहा question number 4, research ethics इन्होंने फिर से पूछ लिया और आगे हम देखते दोस्तों आगे यही question किस तरह से repeat हुआ है अब यह देखे question number 9 यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है जुलाई 2018 का question paper है यहाँ पे यह question number 9 यहाँ पे आप देख सकते कि research ethics के बारे में इन्होंने फिर से पूछ लिया और आगे हम देखते दोस्तों जून और दिशंबर में किस तरह से repeat हुआ है यही question हमारा और दोस्तों इसी तरीके से हमारे paper second में भी बहुत question repeat होते हैं ठीक है तो हमें old paper करना बहुत ज्यादा जरूरी है अब यह देखे दोस्तों यह हमारा है 5 दिसंबर 2019 morning shift का paper है यहाँ पे यह देखे दोस्तों यह रहा हमारा सोध नैतिकता यहाँ पे इन्होंने फिर से पूछ लिया तो आप देख सकते दोस्तों किस तरह से बार बार रिपीट हो रहा है जोन 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक और दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता दूखी अगर आपको old paper PDF चाहिए 2012 से लेके 2019 तक paper first और paper second की तो आप हमारा आप हमारी एप निमिजनेट डाउनलोड कीजी उसके अंदर हमने paper second की जितने भी paper हैं वो with answer की हिंदी इंगलिश में दिये हुए है और सबसे खास बात दोस्तों उस एप में ये है कि उस एप में आपको दिसंबर 2018 जोन 2019 और दिसंबर 2019 के question paper देखने को मिलेंगे सभी shift के question paper आपको देखने को मिल जाएंगे तो दोस्तों आप जरूर उस एप को install करना हो और भी काफी चीज़े उस एप में जो आपके लिए बहुत ज़्यादा important होने वाली है और आगे हम देखते दोस्तों आगे किस तरह का question है जो repeat हुए है आगे दोस्तों हमारा step of simple research अब देखिए दोस्तों ये जो question है ये question भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा important है इसमें से बहुत बार question भी पीट हुए दोस्तों अब आप खुद देखना मैं आपको दिखाने वाला हूँ live proof के साथ हाँ अब ये देखिए ये हमारा black में है ये देखिए ये हमारा question number June 2012 का question paper है sorry December 2012 का question paper है और इसके अंदर ये देखिए question number 53 सोद की निमन लिखित और स्थाव का सही करम बताएए जो simple research जो होती है दोस्तों उसके step इनों ने यहाँ पे पूछे हुए है तो इसके अंदर एक चीज में यहाँ पे आपको बता दू जैसे ये answer number B है answer number B यहाँ पे हम देख लेते हैं यह है एक दो चार ती एक सबसे पहले सोद समस्या का निर्मार और फिर दो सोद उधिस्यों को सूची बद करना तो दोस्तों सबसे पहले के आईगी हमारी सोद समस्या आईगी और इसके बारे में डिटेल से आपको पढ़ना है हमने सभी स्टैप बताई है रिसर्च के अंदर 7-8 तरह के अलग अलग टाइप की स्टैप होते हैं जैसे कि हमने देखा ना इसके इसके तो सब्सक्राइब थाहते में तो इन आंक आप देख सकते हैं गरा एम मिल्हें यह मीं हमने यहाँ पे दिये हैं उसके बाद में साइन्टिफिक रिसर्च फिर एक्सिन रिसर्च फिर सोध मिवंद के जो तता होते हैं और फिर डिस्क्रप्टिव रिसर्च के स्टैप क्या है और फिर रिसर्च प्रपोजल उसके स्टैप क्या है ठीक है तो यह सभी हमें पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों अगर आपको यह नोट्स चाहिए तो आप ले सकते हैं आप हमें वर्ट्सप पे मैसेज किजी आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी और आगे हम देखते हैं दोस्तों यही कोशन सिंपल रिसर्च किस तरह से रिपीट हुआ है यह कोशन ही दिसंब्र दोहजार बारा का कोशिटर के पर है हमारा और इसी के अंदर आगे मुझें, म。 यही कोशन किस तरह से हमारो किस तरह से हमार है हुआ कोशन नमपरेचास है। א॰शा पर सिंप हाल म्युआं यह हूं है। तो आप देख सकते कि किससी कोश्जन RIPPET हो रहा है सिम्पल रिजि़र्च के बारा में हमें पता होना ही होना चाहिए ये एक basically question है जो आ सकता है और आगे हम देखते हैं दोस्तों किस तरह से RIPPET होई है ये देखें ये हमारा अगस्ट 2016 का question paper है और इन्होंने यहाँ पे देखिए यहाँ पे PhD thesis के step यहाँ पे इन्होंने पूछ लिए और मैं बता रहा था ना दोस्तों कि काफी तरह के step होते काफी type के step होते तो वो सभी हमें पता होना चाहिए और आगे हम देखते दोस्तों यह question किस तरह से repeat हुआ है और यह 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 रहा जनवरी 2017 का question paper है और इन्होंने यहाँ पे यह देखे अनुसंधन चरनों का तार्किक कर्म यहाँ पे इन्होंने पूछ लिया तो आप देख सकते दोस्तों किस तरह से question repeat हो रहे है और मुझे उमीद है कि अब तो आपको old paper question की एहमियत का पता चल गया होगा और जो भी दोस्त net और जियारफ करना चाहेगा तो वो जरूर जरूर old paper करेगा यह मेरा विश्वास है और आगे हम देखते दोस्तों यही question किस तरह से repeat हुआ है हमारा अब आ गया हमारा यह दिसंबर 2019 का paper आ गया अब यह देखे दोस्तों यह है हमारा तीन दिसंबर 2019 morning shift का paper है यहां पर आप देख सकते हैं सोथ प्रकिरिया के तार्किक करम को बताना है ठीक है research के जो step होते है यहां पर हमें बताने है तो आप देखी दोस्तों आप बिल्कुल आख तो आप देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल प्रूफ के साथ आपको मैं दिखा रहा हूं कि किस तरह से question repeat हो रहे है और यह देखे question number 45 सोध किस सोपान यहां पर इन्लों ने पूछ लिए और इसका answer हम देख लेते हैं यह देखे दोस्तों समस्या आ गया ना कि सबसे पहले जो research problem होते हैं वो identify करना हमारे लिए काफी important है तो आप यहां पर देख सकते हैं simple research में क्या-क्या step होते है और एक बार पिर मैं वही बात कहना चाहूँगा कि अगर आपको पूरी details से इनके बारे में जानना है जितने भी question हमने करवाएं topic करवाएं तो आप हमारी जो playlist है उसमें जाके आप देखी research की और यहां फिर हमने एक video डाली हुए research के उपर दो घंटे की video उसके अंदर हमने पूर सभी क सभी topic आपको बहुत अच्छे तरीके से करवाए हुए हैं तो आप चाहे तो दो घंटे की वो वीडियो भी देख सकते हैं तो दोस्तो मैंने पूरी पूरी कोशिस किये कि आपको सभी question बतास को जो research के अंदर काफी important है और इसके अलावा भी काफी question है दोस्तो जो research के अंदर बहुत important है और जो repeat भी हुए है तो दोस्तो अगर आप सभी question के बारे में जानना चाहते तो आप यह PDF ले सकते हैं और पेपर दे रहे हैं old year question पेपर दे रहे हैं विदान सर की Hindi English में दे रहे हैं और उन paper में सबसे खास बात ही है दोस्तो paper first के जितने वी unit है उनके question हमने अलग-अलग किये हुए हैं जैसे आप देख सकते हैं यहां पर research के क्यों हैं teaching के क्यों हैं communication के सभी unit के हमने अलग-अलग क की हुई है यह नहीं कि 100 का 100% हमने हिंदी में बनाया हुए है नहीं Hindi English में यहां पर बनाया हुआ है लेकिन एक चीज यहां पर मैं बता दो कि यह जो notes है special Hindi student के लिए है यह कहकी 80% जो language है इसके अंदर हिंदी में हमने दी हुई है तो आप यहां से यह notes देखके हमारी video देख के बहुत अच्छे तरीके से अपने study कर सकते हैं और साथ में दोस्तो हम आपको paid course के अंदर live mock test भी देते हैं जिससे आप यह देख सकते कि आपको कि तरह कुछ आ रहा है या नहीं आ रहा तो दोस्तों अगर कोई भी दोस्त हमारा paid group जोइन करना चाहिए तो paid group जोइन कर सकत है इस WhatsApp नंबर पर आप message कीजिए आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया और घंटे का बटन जरूर दवाईए ताकि आप हमारी अने वाली वीडियो को सानी से देख़के, thank you दोस्तों